हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. तो आज हम लोग बात करते हैं एक तमिलनाडु के एक एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है, उसने एक बॉन्डर Wonder Bamboo बनाया। तो उसके बारे में देखेंगे क्या चल रहा है सब। मतलब Wonder Bamboo है जैसे दुनिया भर में साइंटिस्ट शोध कर रहे हैं कि जो Climate Change हो रहा है इतनी तेज़ी से उसे एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर बढ़ रहा बढ़ रहा है, इसे कैसे टैकल किया जाए। और जैसे ग्लोबल वार्मिंग और ग्रीन हाउस गैसेस हो गई, उसका इफेक्ट को कैसे कम किया जाए, जिससे कि कार्बन डाइऑक्साइड और दूसरी जैसे ग्रीन हाउस गैसेस हैं एटमॉस्फेयर में वो घूम रही हैं, उसको कैसे कम किया जाए। इसी रिस्पेक्ट में एक फाइंडिंग हुई है तमिलनाडु एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के अंदर, जो कि इंडिया में है, जिसको बोला गया है कि वो Wonder Bamboo है। तो इसके बारे में हम लोग देखेंगे सब। तो इसको Beema Bamboo भी कहा जाता है मतलब। अब इसके बारे में देखेंगे। ये ये क्या टिश्यू कल्चर से, मतलब टिश्यू कल्चर के प्रोसेस से बनाया गया है ये। इसको आगे देखेंगे अगली स्लाइड में, क्या ये जेनेटिकली मॉडिफाइड है और इसको किसने डेवलप किया है। तो इन सब चीज़ों के बारे में देखेंगे हम आगे स्लाइड में। तो आगे अगली स्लाइड है, ये इंट्रोडक्शन है इसमें। In this era of global warming, the climate change, it is imperative for humanity to take earnest measure from mitigating human made disaster. मतलब कि सबसे पहले तो देखिए कि ग्लोबल वार्मिंग और Climate Change के एरा में दुनिया भर के जो इन्वायरमेंटलिस्ट हैं वो इस बात की कोशिश कर रहे हैं कि कैसे Climate Change को रोका जाए। और उसमें उसमें कुछ इन्वायरमेंट इन्वायरमेंटलिस्ट मतलब है इन्वायरमेंटलिस्ट हैं जो इन्वायरमेंटलिस्ट हैं जो कि बोलते हैं कि फॉसिल फ्यूल को कम जलाओ, मतलब use of fossil fuels, advise minimising the use of fossil fossil fuel को कम जलाओ, मतलब कि कार में पेट्रोल और डीजल का यूज़ कम करो और इलेक्ट्रिक कार को ज़्यादा यूज़ करो, कोयला कम जलाओ, यही तो मतलब हुआ। और बिजली पैदा करने के लिए हाइड्रो पावर का ज़्यादा यूज़ करो, हाइड्रो पावर का ज़्यादा यूज़ करो और न्यूक्लियर पावर का ज़्यादा यूज़ करो। और कुछ बोलते हैं कि फॉरेस्ट मत काटो, पेड़ ज़्यादा लगाओ। और कुछ लोग बोलते हैं कि जो बैरन बैरन लैंड्स होती है उसमें पेड़ लगाओ, जो बंजर ज़मीन होती है उसमें पेड़ लगाओ। और अलग अलग फॉरेस्ट डिपार्टमेंट दुनिया भर में इस बात के ऊपर शोध कर कर रहे हैं इस टाइम कि कैसे ग्रीनिंग की जाए और कैसे और फॉरेस्ट लगाए जाएं, कैसे ग्लोबल वार्मिंग को कम किया जाए। उस रिस्पेक्ट में रिसेंटली एक स्टेप लिया गया है तमिलनाडु की तमिलनाडु द्वारा।
उसके बारे में देखते हैं हम लोग। तो ये बैम्बू के बारे में देखते हैं। तमिलनाडु की एक एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है जिसने अभी ऑक्सीजन पार्क बनाया है जो कि Beema Bamboo से बनाया गया है। तो यही लिखा पहले पॉइंट में, Tamil Nadu agriculture university has designed oxygen park with in its premises at Coimbatore with Beema bamboo. मतलब अपने ही बिल्डिंग में जहाँ पे ये एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है उसी के जो बिल्डिंग है उसी के आसपास ही ये ऑक्सीजन प्लांट लगाए गए हैं, ऑक्सीजन पार्क मतलब। तो ये Beema Bamboo से बनाए गए हैं। और अगला पॉइंट है इसमें, इस Beema Bamboo को ये मतलब क्लोन, क्लोन एक पौधा है, क्लोनिंग से पौधा बनाया गया है। और ये क्लोन है किसका, तो ये हो जाएगा बैम्बूसा बालकोआ का, बैम्बूसा बालकोआ ये इसका क्लोन हो जाएगा, जो कि एक बैम्बूसा, बैम्बू की मतलब स्पीसीज है ये बैम्बूसा बालकोआ। ये जो बैम्बूसा बालकोआ नाम की बैम्बू स्पीसीज है, it is higher biomass yielding bamboo species. मतलब कि ये जो बैम्बू क्लोन है इसको कन्वेंशनल ब्रीडिंग मेथड से पैदा किया गया, मतलब कि जो नॉर्मल ब्रीडिंग मेथड होता है उससे ही इसको बनाया गया है। और इसमें टिश्यू कल्चर का भी यूज किया गया, मतलब ये कन्वेंशनल ब्रीडिंग मेथड है इसका। और उसके बाद इसका नेक्स्ट पॉइंट है, the species is considered to be one of the fastest growing plant. मतलब it is one of the fastest, fastest growing plant है। और ये ट्रॉपिकल कंडीशन में एक दिन में डेढ़ फीट ये प्लांट ग्रो कर जाता है। और इसको बेस्ट कार्बन सिंक बोला गया, बेस्ट कार्बन सिंक इसको बोला गया, मतलब कि कार्बन डाइऑक्साइड की एमिशन को कम करने के लिए ये पौधा सबसे अच्छा बताया जा रहा है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, a fully grown bamboo tree may generate over 300 kilogram of oxygen annually and it may be sufficient for one person for one year. मतलब ये एक साल में 300 केजी ऑक्सीजन पैदा कर सकता है। पौधों के बारे में आपको ये तो पता होगा कि जो पौधे या पेड़ होते हैं जो वो कार्बन डाइऑक्साइड को फोटोसिंथेसिस में इस्तेमाल करके बाई प्रोडक्ट ऑक्सीजन को छोड़ते हैं। और ऑक्सीजन तो ह्यूमंस और जानवरों के काम आती है और कार्बन डाइऑक्साइड पेड़ पौधे कंज्यूम कर लेते हैं उसको। उसके बाद अगला पॉइंट है, A four year old bamboo may absorb 400 kg of carbon dioxide per annum surrounding areas. Bamboo raised one, one acre can sequester 80 tons of carbon dioxide annually. मतलब अगर एक चार साल का बैम्बू 400 के जी कार्बन डाइऑक्साइड पर एनम यहाँ पे कंज्यूम कर सकता है कार्बन डाइऑक्साइड को। <clears throat> और एक साल में 300 के जी ऑक्सीजन को पैदा कर सकता है एक बैम्बू। और एक पर्सन एक साल में 300 के जी ऑक्सीजन कंज्यूम कर सकता है आराम से, इतनी उसके लिए सफिशियंट है। तो एक साल में एक पर्सन 300 के जी ऑक्सीजन से काम चला सकता है और एक बैम्बू को पेड़, एक जो बैम्बू का पेड़ होता है वो 300 के जी ऑफ ऑक्सीजन पैदा कर देता है। तो एक साल में इस रिस्पेक्ट में अगर इस बैम्बू को मैं एक एकड़ में लगाया दिया जाए तो 80 टन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड को सालाना कम किया जा सकता है, मतलब सिक्वेटर, सिक्वेस्टर किया जाता है, मतलब नलीफाई किया जाता है, जैसे कहेंगे कम किया जा सकता। तो ये हो जाएगा। उसके बाद इसको देखते हैं कि इसको डेवलप किसने किया, डेवलपर कौन है इसका। तो ये Beema Bamboo को एक एन भारती ने डेवलप किया है। एन भारती एक Growmore Biotech Ltd की एक एग्रीकल्चर कंपनी है जो कि होसूर तमिलनाडु में है। ये थ्रोनलेस है, मतलब इसमें कोई कांटे नहीं है। तो ये हो जाएगा फर्स्ट पॉइंट इसका। <clears throat> Growmore Biotech Ltd एक एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी कंपनी है जो कि होसूर के अंदर है, तमिलनाडु में। और ये थॉर्नलेस होते हैं, मतलब कोई भी इसमें कांटा नहीं होता। उसके बाद सेकंड पॉइंट है the plant developed through tissue culture, मतलब इसको टिश्यू कल्चर से पैदा किया गया है, जो कि पेस्ट फ्री है, पेस्ट फ्री है और बिगरस है, सुपीरियर है, और ये फील्ड में सौ साल तक ग्रो कर सकता है ये पौधा। इसको रिप्लांट करने की ज़रूरत नहीं है, मतलब अगर आपने एक पौधा लगा दिया तो वह सौ साल तक चलेगा, उसको आपको रिप्लेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जब उसकी टहनियाँ या पत्ते बड़े हो जाएं तो इसको आस आप काट, काट दो, मतलब आपको रूट उखाड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये है मतलब कहने के इसका। और इसमें प्रॉपर मतलब प्रॉपर फर्टिलाइजेशन पैकेज होता है इसमें, इरिगेशन प्रैक्टिसेस और सिल्विकल्चरल मेथड जो कि Growmore Biotech Ltd ने बनाया है इसे। अगर इनके बनाए गए मेथड को इम्प्लीमेंट किया जाता है तो तो ज़्यादा बायोमास मतलब मिल सकता है। बायोमास का मतलब होता है ज़्यादा लकड़ी मिल सकती है इससे। ये हो गया सिल्वीकल्चर मेथड और इरिगेशन प्रैक्टिसेस और फर्टिलाइजर पैकेज। इन सब का अगर यूज करेंगे जो कि ग्रो मोर बायोटेक लिमिटेड ने बनाया तो हाई बायोमास मिलेगा। मतलब वही अभी बताया जो, इससे मतलब ज़्यादा लकड़ी मिल सकती है इससे, जिसका मतलब बैम्बू का मल्टीपर्पज़ का भी यूज भी किया जाता है इसका। और इसका according to Bharti, a two year old Beema bamboo when planted in the soil grow at a speed of one point five foot per day. मतलब अगर एक दो साल पुराना बीमा बैम्बू को लगाया जाता है सॉइल के अंदर तो वो डेढ़ फुट पर डे की स्पीड से बढ़ता है और वो अपनी मैक्सिमम हाइट तीस फीट अटेन कर लेता है। मतलब चार हफ्ते में तीस फीट हाइट अपनी अटेन कर लेता है। और this same has been proved by the scientific experiment as well as. तो ये साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट से भी प्रूव किया गया, जो कि आगे देखें टिश्यू कल्चर में। तो ये देखते हैं टिश्यू कल्चर के बारे में। Tissue culture, a method of biological research in which fragments of tissue from an animal or plant are transferred to an artificial environment in which they can continue to survive and function. मतलब ये टिश्यू कल्चर के थ्रू प्रूफ किया गया है कि टिश्यू कल्चर एक बायोलॉजिकल रिसर्च का एक तरीका है ये, जिसमें एनिमल या प्लांट के टिश्यू को लिया जाता है और इसको आर्टिफिशियल मीडियम में उगाया जाता है। उसके लिए अलग मीडियम बनाना पड़ता है। और एक बार अगर ये प्लांट बन गया तो इसको जाके आप सॉइल में गाड़ दो और फिर ये कई सालों तक चलता रहेगा। ये है इसका पहले का मतलब। In which they continue to survive and function, मतलब एक बार आप लगा दो इसको फिर ये कई सालों तक चलता रहेगा। उसका सेकंड पॉइंट है the culture tissue में consist of a single cell, a population of cell और होल और पार्ट ऑफ एन ऑर्गन। मतलब ऐसा बोला जाता है कि नॉर्मली टिश्यू कल्चर से जो पौधे पैदा होते हैं उनकी मार्केट वैल्यू ज़्यादा हो जाती है। सेल इन अ कल्चर में multiply, change size, form a function, exhibit specialised activity. Muscle cell for example में कॉन्ट्रैक्ट और इंटरेक्ट विद अदर सेल। मतलब उसकी मार्केट वैल्यू इंक्रीज हो जाती है। और ये अब इसका <clears throat> advantage देखते हैं। ये डिसीज़ फ्री होते हैं, और ये अर्ली मैच्योर, अर्ली मैच्योरिटी मतलब इन्हें आ जाती है। और ये फायर रेजिस्टेंस प्लांट होते हैं। फायर रेजिस्टेंट प्लांट का मतलब होता है कि इसमें आग नहीं है पकड़ते जल्दी, इन लकड़ी के अंदर जल्दी आग नहीं लगेगी और कई सालों तक ये चलते रहेंगे। हेल्दी होते हैं, डिसीज़ फ्री होते हैं, ट्रू टू द टाइप होते हैं। तो ये हो जाएगा। उसके बाद इसमें देखते हैं क्या ये मतलब जेनेटिकली मॉडिफाई होते हैं, वो कि नेक्स्ट स्लाइड में। Beema bamboo is not a product of genetically modified organism. In this case, a new culms only grow around the mother shoot and hence it is a non-invasive. A culm is a hollow stem of a grass or cereal plant, especially that bearing the flower. मतलब Beema bamboo is not a genetically modified, ये जेनेटिकली मॉडिफाइड नहीं है, ये मदर शूट के आसपास ग्रो करता है और आसपास के प्लांट को कॉलोनाइज नहीं करेगा। ये कॉलोनाइज मतलब होता है कि जैसे कोई पेड़ लगा दो किसी एरिया में तो वहाँ की जितने भी और चीज़ें होती हैं वो सब बर्बाद कर देते हैं, तो ये बर्बाद नहीं करेगा, ये है इसका मतलब। और इसकी रूट और जो राइजोम है, rhizome and roots formation provide a strong foundation, मतलब इसकी जो रूट और राइजोम बहुत स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन होती है इसकी, मतलब नया पौधा लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये है। और the plant become robust against natural force and play a major role in mitigating global warming and climate change. वही मतलब है कि मतलब ये लगाने से ग्लोबल वार्मिंग Climate Change बहुत फ़र्क पड़ेगा, मतलब मेजर इफेक्ट होगा। उसके बाद इसका कंक्लूजन देखते हैं। कंक्लूजन है the TNAU develop its oxygen park at Coimbatore after the plant developed by Growmore Biotech company. मतलब इसीलिए क्रोन जो ग्रोमोर बायोटेक कंपनी है इसने टी एन ए यू मतलब तमिलनाडु एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में एक ऑक्सीजन पार्क डेवलप किया है। मतलब है ये इसका कि अगर आपने ऐसे प्लांट लगा दिए जो बहुत सारी ऑक्सीजन पैदा करते हैं और सी ओ टू इनहेल करते हैं, और ऐसा ही एक पार्क सिरुसेरी चेन्नई में भी लगाया गया है, सिरुसेरी चेन्नई।
ये यहाँ पे भी एक पार्क लगाया गया है, शुरू चेन्नई के अंदर डेवलप किया गया है। यहीं पर एक हज़ार टिश्यू कल्चर और Beema Bamboo सैपलिंग की गई है। They have planted about one thousand tissue culture Beema bamboo sapling. मतलब यहीं पर एक हज़ार बीमा बैम्बू लगवाए लगवाए गए हैं जो कि ग्रोमोर बायोटेक ने ही प्रोवाइड करवाए हैं। और उसके बाद the bamboo calorific value is equal to that of the coal. Cement industry buying this bamboo species for their boilers. मतलब इसकी जो कैलोरिफिक वैल्यू होती है वो कि कोयला के बराबर होती है। जैसे कि कोल के जो हम लोग कभी कभी कहीं खाना वाना बनाने में भी करते हैं आग आग में मतलब, तो उसकी जगह अगर कोयला ना हो तो ये बैम्बू का भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि उसकी सेम कैलोरिफिक वैल्यू होती। उसके बाद इसका कई बार सीमेंट इंडस्ट्री में यूज़ होता। और उसके बाद bamboo fibre is used by the textile industry में भी इसका यूज़ होता है, फैब्रिक एंड गारमेंट्स के लिए। उसके बाद लास्ट इसका है Tom Crowther, a Swiss climate change ecologist. Tom Crowther एक साइंटिस्ट है, स्विस Climate Change ecologist थे। उन्होंने कहा है about three million trees on earth, मतलब there is enough space of three three trillion trees on earth. मतलब हमारे अर्थ पे थ्री ट्रिलियन पेड़ लगाने की जगह है आराम से। और उसमें it has calculated that there is enough space on the planet for planting an additional 1.2 trillion trees that would have huge benefit in term of absorbing atmospheric carbon dioxide, the main driver of global warming and climate change. मतलब कि तीन ट्रिलियन हमारे अर्थ पे जगह है लगाने, लेकिन उसमें हम वन पॉइंट टू ट्रिलियन और बढ़ा सकते हैं। इनफ स्पेस है, उसके लिए ह्यूज बेनिफिट होगा उसका बाद में अगर लगाएँगे तो, जिससे कि कार्बन डाइऑक्साइड का एब्जॉर्ब कर लेंगे ये प्लांट, और जिससे ग्लोबल वार्मिंग में बहुत इफेक्ट पड़ेगा। तो ये था, अगर ये लगाए जाते हैं हर जगह बैम्बू प्लांट तो ग्लोबल वार्मिंग में बहुत इफेक्ट पड़ेगा और ऑक्सीजन भी अच्छी खासी प्रोड्यूस होगी। तो ये था हम लोगों का टॉपिक। ये भी परसों की बात है, ये रिसेंटली द हिंदू में दिया था टॉपिक, तो उससे देखा। तो ये हो गया। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट वीडियो बनाएँगे नेक्स्ट टॉपिक पे। तब तक के लिए थैंक यू।